All India Light Association for Justice के संजोजा काफंसर बताए कि महागठवंधन की सरकार की क्या इस्तिती है फिराद देखिए महागठवंधन जो सरकार बनी है तो इस महागठवंधन से सरकार से जनता का बहुत जादे उमीद बढ़ा है हमारा चातर नौजवान का उमीद बढ़ा है कि 10 लाख का सरकारी नौखरी होगा और मुकमस जी बोलेँ है कि 10 लाख और रोजगार देंगा तो 20 लाग का रोजगार के लिए जनता का पूरा और सात्मना उजवान का पूरा उमीद बढ़ा है और आपको देश के राजनीती में भी बहुत बड़ा परिवर्तन किया है देश की राजनीती में भी आप समझे कि जो आदमी अनुबंध पर नोक्री कर रहा है या अगनी बी सरकार का सुविधा मिलेगा तरमचारी जिसको नया पेंशन नीती है उसे भी उमीद बढ़ा है कि अब हमारा पुराना पेंशन नीती आ जाएगा और इस परकार मजदूर किसान को भी MSCP का लावे मिलने की बहुत बड़ी संभाबना है तो हम समझते हैं कि आप बरतमान सरका सरकार को चाहिए जो महागतवन्दन की सरकार विहार में है यह आपको मंदल कमींशन का पूरा आपको अरख्षन उसमें प्राप्त है जिसमें 10% अरख्षण अगरीजाती को हभी है बहुत दस परफशन अरशन मिला है लेकिन पिछली जाती का जो अरक्षन है उसको अरक्षन को उनको 75% तक पहुँचा जाना चाहिए 75% जब अरक्षन हो जाएगा तो देश की राजिती में बहुत बड़ा भुचाल आ जाएगा निती जी पर और तेश्टी जी पर पूरे देश की जनता का पूरा भरोसा बढ़ेगा यह बात मने अब यह जो बर्तमान सरकार है वो बर्तमान सरकार से 6 नوجवान किसान मजदूर सबको बहुत उमीद बड़ी है जनता का उमीद जगा है आफ जहां कहें जैसे हिलसा है हिलसा में बहुत दिनों से जिला का मांग चल रहा है तो अब हिलसा आपको जिला बनाना चाहिए नितीजी को ताकि हिलसा के विजनता को उमीद कुरा हो आवासा है कि विश्वासे की जिला बनावेंगे यह सब बात तो है आज के सरकार से बहुत जादे उमीद है जिया सरकार्या काम करेगी